दोस्तों b.ED अभ्यर्थियों को यूपी हो या फिर बिहार, दोनों ही राज्यों से बड़ी राहत अब मिलती हुई नजर आ रही है। आप लोगों को पता है बीपीएससी के द्वारा हाल ही में जो दोस्तों रिक्रूटमेंट चल रही थी उसमें से भी b.ED वाले अभ्यर्थियों को हटा दिया गया। अब जब हटा दिया गया तो b.ED वाले अभ्यर्थियों का आक्रोश दोस्तों बिहार में और तेजी से बढ़ गया। इसी की वजह से वहां पर विपक्ष में जो भाजपा है दोस्तों, लगातार उसके द्वारा सवाल उठाया जा रहा था सरकार पर कि किसी न किसी तरीके से b.ED वाले अभ्यर्थियों को मौका दिया जाए। जब दोस्तों भाजपा बिहार में ये मांग कर रहा है कि b.ED वाले अभ्यर्थियों को PRT में शामिल किया जाए, तो कैसे यूपी में ये नहीं लागू होंगे। दोस्तों पूरी संभावना जताई जा रही है, ऐसी इंफॉर्मेशन मिल रही है कि यूपी में b.ED वाले अभ्यर्थियों को PRT में शामिल करने को लेकर कवायद तेज हो गया है। b.ED वाले अभ्यर्थियों को किसी न किसी तरीके से शामिल किया जा सकता है। संभावना है दोस्तों कि अध्यादेश पर विचार होगा, अध्यादेश आ सकता है। जल्दी आप लोगों को बड़ी इंफॉर्मेशन मिल सकता है। b.ED वाले अभ्यर्थी PRT में एक बार फिर से शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा अगर बात किया जाए दोस्तों दूसरे चरण में कितने रिक्रूटमेंट आ रही है बिहार में, यहां पर आप लोग देख सकते हो दूसरे चरण में सत्तर हजार शिक्षकों की बहाली होगी। अगर यूपी की बात किया जाए, स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, इसमें कुछ डिटेल इंफॉर्मेशन बताई गई है। इक्यासी हजार के समथिंग पोस्ट पर दोस्तों नई रिक्रूटमेंट आने की संभावना जताई जा रही है। तो दोस्तों यूपी हो या फिर बिहार, b.ED वाले अभ्यर्थियों को ज्यादा परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।